नवस्कार दोस्तों आप सभी का श्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल पर दोस्तों आज के इस वीडियो में है करक रेखा जहां दोस्तों करक रेखा विस्व भारत और मद्ध प्रदिश में कहां कहां से गुजरती है उन सब के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे तो जिन दोस्तों ने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज उनसे निवेदन है कि बहें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी मैं अंगला नाइब यूटू डालूगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच रहें तो चलिए दोस् पर ग्लोब पर पच्छिम से पूर की और खींची कई काल्पनिक रेखा को करक रेखा कहते हैं इसके बाद अंगला यह रेखा प्रत्वी पर उन पांच पिरमुक आकांग्छों रेखां में से एक है जो प्रत्वी के मानचित पर परिलक्चित होती है और करक रेखा प्रत्वी की उतरतम आक्छांक रेखा है जिस पर शूर्य दोफैर के समय लंबित चमकता है और आंगे बात करते हैं इसके इस रेखा की स्थिति इस्ताई नहीं है बरन इसमें समय के अनुशार फिर फिर होता रहता है दोस्तो सबसे मौश्ट इंपोर्टेंट बात इसकी 21 जून को जब सूर्य इस रेखा पर एक दम उपर होता है और उत्री गोलार्थ में बहे दिन सबसे लंबा बारात सबसे चोटी होती है 21 जून को करकर रेखा पर स्टूर्य एकदम उपर रहता है और उत्री गोलार्थ में सबसे लंबा दिन और सबसे चोटी रात होती है पर चले दोस्तों आगे बढ़ते हैं अब जानते हैं करकर रेखा विस्व किन-किन देसों से होकर बुजरती है तो दोस्तों यह देश के नाम दिए है सबसे पहला देश है मेर्सिको फिर अल्जीरिया माली माली तानिया मिस्र नाइजर मेंमार शयुक अरीव आशीमात यानी की यू ए ए फिर बहमाश ताइवान ओमान चाल्ड दोस्तों या उत्तरतम सीमा में है और चीन बांगलादेश मैक्स को मैक्सी को है या मौरक को है और अंगला है साउदी अरब अंगला है भारत देश और फिर इसके बाद है लिविया दोस्तों या विस्व के और टोटल अठारा देशों से होकर करकरेखा गुजरती है इसके देश को याद करने की है बहुत ही अच्छी ट्रेक है आप इसको आसान से याद कर सकते हैं आप इन दो लाइनों को याद करके इनको आप अपने अनुशार जमा सकते हैं इसकी ट्रेक में यहां पर दी हुए मैं आलजेरिया वाले महमा के इन दो लाइनों को याद करके इन 18 राज्यों को याद कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आंगे बढ़ते हैं अब दोस्तों भारत में करक रेखा दोस्तों अभी विस्व की बात की थी आप भारत की बात करते हैं तो भारत में करक रेखा आठ राज्यों से होकर गुजरती है दो दूसरा राजिस्तान तीसरा मद्ध प्रदेश चौथा च्छतिसगर पाच्वा है जारखंड छट्मा है पेश्चिम बंगाल शात्मा तृपुरा और आठमा है मिजुरम दोस्तों यह भारत के एक भारत में करकरेका उज्जेन के मद्ध से निकलती है इसी कारण से जैपुर क व्हाराजा जैसे हैं दुतिये ने यहां बैद साला बनवाई इसे ही जंतर मंतर कहते हैं यह खगॉल सास्तर के अध्यन के लिए है इस कारण से ही यह स्थान काल गरना के लिए एक दम सटीक माना जाता है और यहां से अधिकतर हिंदू पंचांग निकलते हैं कि दूस्तों यह बहुत ही महत्पूर्ण वाली वाद है कि उज्जयन में जो ब्याद साला है वहाई जैपूर की महाराजा जय सेहंदितिया ने बनवाई थी जिसको जनतमंदर कहते हैं और दोस्तों भारत देश के आठ राज्यों से यह रेखा गुजरती है और इसके बाद आ करक रेखा मद्द परदिश के 14 जल्व से वकर गुजरती है सबसे पहले प्रविस्ट करती है रतलाम से उसके बाद और जैन उसके बाद तीश नमर पर आता है आगर उसके बाद आंगे चल की राजगर्ड फिर आंगे चल की सीहौर आता है फिर सीहौर के बाद भूपाल अगे दोस्तों चोगोडा जली हैं जो मद्द परदिश में और इससे करक रेखा गुजरती है छाप चली दोस्तों आंगे बढ़ते हैं छुभ विस्तव यहां पूरा मद्य-प्रदेश का मांचित रहा और यहां पर नहीं पिभती अब आगर से होकर राजगारणना प्रुष्थ करती में धोड़ी सी और ieso पाल में फिर वोपाल के विदीसा आता है विदीसा गे बाद दमों के बाद बेसक। दोस्तों करेका सम्बंदित कुछद महत्त्तव आप को है realistic पसंद आया हूँ तो लाइक ज़रूर करें और शेयर करना ना भूलें दोस्तों आपने अभी तक भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्रीज आप से नभी दने कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताग जो भी मैं अंगला नए वीडियो डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सकें तो चलिए दोस्तों आंगे बढ़ते हैं और मिलते हैं एक ऐसे ही वीडियो के शाथ अब तक लिए दोस्तों बाए